ओम शान्ती आज 10 जनुबरी 2022 की साकार मूली आज बावनी कहा मीठे बच्चे सीमत पर तुम्हें सब की रुखानी खातिरी करनी है खुसी की खुराख खाना और खिलाना यही है सची खातिरी करना प्रश्न ग्यान में इस प्रिचिलिटी का जोहर भरने की बीधी क्या है उससे कौन कौन से फायदे होंगे उत्तर जब कीशी को भी ज्यान सुनाते हो तो आत्मा समझ कर आत्मा को ज्यान दो इस से इस प्रिचिलिटी का जोहर भर जाएगा इस नई आदत से कीशी को भी ज्यान सुनाएंगे तुसे जट तिर लग जाएगा शरीर का भान भी खतम होता जा फिर माया के तुफान वो बूरे संकल भी नहीं आएंगे क्रिमिनल आए भी नहीं रहेगी ओम शांती ग्यान का तिस्वा नेत्र देने वाला रोहानी बाप बैट रोहानी बच्चों को समझाते हैं ग्यान का तिस्वा नेत्र शिवाय बाप के और कोई दे नहीं सकता अभी कि अब पुरानी दुनिया बदलने वाली है, बिचारे मनिश नहीं जानते कि कौन बदलाने वाला है और कैसे बदलाते हैं, क्योंकि उन्हों को ग्यान का तिस्दा नेतर ही नहीं है, तुम बच्चों को अभी ग्यान का तिस्दा नेतर मिला है, जिससे तुम सुष्टी के आद इमध्द अंद को जान गए हो। यहीं घ्यान की शेक्रिंग। सेक्रिंग का एकबुन भी कितना मीठा होता है। घ्यान का भी एक ही अक्षर है मन मना भाओ। यह अक्छर सभी से कितना मीठा है, अपने को आत्मा समझ और बाप को याद करो, बाप शांती धाम और सुख धाम का रास्ता बता रहे हैं, बाप आए हैं बच्चों को सौर का बर्सा देने, तो बच्चों को कितनी खुसी रहनी चाहिए, कहते भी हैं खुसी जैसी खुराक न खुराख सदेव एक दो को खिलाते रहो एक दो की जवरदस्त खातिरिय करनी हैं ऐसी खातिरी और कोई मनिश मनिश्की करना सके तुम बच्चे सीमत पर सबी की रुवानी खातिरी करते हो सची सची खुस खराबत भी या है कि इसको बाब का परिच़ ही देना मीठे बच्चे जानते हैं बेहत के बाप दोरा हमको जीवन मुक्ति की खुराग मिलती है श्चतियुग में भारा जीवन मुक्त था पावन था बाप बहुत बड़ी उची खुराग देते हैं तब तो गायन है अतिंदिय शुक पुछना हो तो गोब गोपियों से पूछो यह ज्यान और खुराग एक ही रुआनी सर्जन के पास है और किसको यह खुराग का मालूमी नहीं है बाप कहते हैं मीठे बच्चो तुम्हारे लिए तीरी अर्था धंतेली पर सवगात ले आया हूं मुक्ति जीवन मुक्ति की यह सवगात मेरे पास ही रहती है कल्प कल्प मैं यह आकर त देता हूं फिर रावन छीन लेता है तो अभी तुम बच्चों को कितना खुसी का पारा चड़ाराना चाहिए तुम जानते हो हमारा एक ही बाप टीचर और सच्चा सच्चा सदगुरू है जम को साथ ले जाते हैं मोस्ट विल्वेड बाप से बीश्यों की बासाही मिलती है यह कम बात है क्या तो सदेव हरसित रहना चाहिए गौडली स्टूरेंट लाइफ इस दर बैस्ट यह भी काही गायन है ना फिर नई दुनिया में भी तुम सदेव खुसिया मनाते रहेंगे दुनिया नहीं जानती कि सच्ची सच्ची खुसिया कब मनाई जाएगी मनिश्यो को तो सतियों का ज्यान ही नहीं है तो यहां ही मनाते रहते हैं परन्तु इस पुरानी तवो परधान दुनिया में खुसी कहां से आई यहां तो तराही तराही करते रहते हैं कितना दुख की दुनिया है बाप तुम बच्चों को कितना सहिज रास्ता बताते हैं गिरास्त ब रहते हैं वो उनका आसिक वो उनका मासुक होता है यहां वो बात नहीं है यहां तो तुम शबी एक मासुक के जरम जर्मानता से आसिक हो रहते हो बाप कभी तुम्हारा आसिक नहीं बनता तुम उस मासुक से मिलने के लिए याद करते आए हो जब दुख जास्ती होता है तो ज आत्मा समझ मुझे बाप को याद करो और सा सा दैविगुण भी धारन करो तो तुम ऐसे लक्षी नारायन बन जाएंगे इस पड़ाई में मुख्य बात है ही याद की उंचते उचे बाप को बहुत प्यार सने से याद करना चाहिए और उंचते उचे बाप ही नई दुनिया स्थापन करने वाला है बाप कहते हैं मैं आया हूँ तुम बच्चें को बीश्व का मालिक बनाने इसलिए अब मुझे याद करो तो तुम्हारे अनेक जन्मों के पाप कर जाएं पतित पावन बाप कहते हैं तुम बहुत पतित बन गए हो इसलिए अब तुम मुझे याद करो तो तुम पावन बन और पावन दुनिया का मालिक बन चाएंगे पती तो पावन बाप कोई बुलाते हैं ना अब बाप आये हैं तो जरूर पावन बनना पड़े बाप दुखरता सुख करता है ब्रोबर सत्युग में पावन दुनिया थी तो सभी सुखी थे अब बाप फे से कहते हैं बच्चे शांतिधाम और सुखधाम को याद करते रहो अभी है संगम यूग कि वया तुमको इस पास उस पार ले जाते हैं नईया कोई एक नहीं सारी दुनिया जैसे एक बड़ा जहाज है उनको पार ले जाते हैं मिठे बच्चों को कितनी खुसियां होनी चाहिए तुम्हारे लिए तो सदे खुसी ही खुसी है बेहत का बाप हमको पढ़ा रहे हैं वा यतो कब न सुना न पढ़ा भगवानू बाच मैं तुम रुहानी बच्चों को राजयोग सिखा रहा हूँ तो पूरी रिती सिखना चाहिए धार्णा करनी चाहिए पूरी रिती पढ़ना चाहिए पढ़ाई में नंबर वार तो सदे होते ही है अपने को देखना चाहिए मैं उत्तम हूँ, मध्धम हूँ वा करिष्ट हूँ बाप कहते हैं अपने को देखो मैं उचपत पाने के लायक हूँ रुवानी सर्विस करता हूँ क्योंकि बाप कहते हैं बच्चे सर्विसुल बनो फॉलो करो मैं आयाई हूँ सर्वीस के लिए, रोज सर्वीस करता हूँ, इसलिए ही तो यह रत लिया है, इसका रत बिमार पड़ जाता है, तो भी मैं इनमें बैट मूरली लिखता हूँ, मुख से तो बोल नहीं सकते, तो मैं लीग देता हूँ, ताकि बच्चों के लिए मूरली मिश न मालिक बनाने आये हैं, जो अच्छा पूरसात करते हैं, उनको महावीर कहा जाता है, देखा जाता है कौन महावीर है, जो बावा के डायरक्सन पर चलते हैं, बाव का फरमान है, अपने को आत्मा समझ, भाई भाई देखो, इस सरीर को भूल जाओ, बावा भी सरीर को नहीं बाब कहते हैं मैं आत्माओं को देखता हूँ, बाखी यह तो ज्ञान है कि आत्मा सरीर बिगर बोल नहीं सकती, मैं भी इस सरीर में आया हूँ, लोन लिया हुआ है, सरीर के साथ यह आत्मा पढ़ सकती है, बाबा की बैठक यहाँ है, यह अकाल तक्त, आत्मा अकाल मूरत है, आत्मा कब छोटी बड़ी नहीं होती है सरी छोटा बड़ा होता है जो भी आत्माएं है उन सभी का तक्त या भ्रीकूटी का बीज है सरी तो सभी के भिन भिन होते हैं किसका अकाल तक तो पुरुस का है किसका अकाल तक तो इस्तिरी का है किसका अकाल तक तब बच्चे का है बाब बेट बच्चों को रुखानी ड्रिल सिखलाते है जब कोई से बात करो तो पहले अपने को आत्मा समझो हम आत्मा फ्लाने भाई से बात करते है बाब का पैगाम देते हैं कि श्रिप बावा को याद करो या सही जंक उतरनी है शोने में जब अलाएं पड़ती है तो सोने की वैलू ही कम हो जाती है तुम आत्माओं में भी जंक पड़ने से तुम वैलूलेस हो गए हो अब फिर पावन बनाए तुम आत्माओं को अब ज्ञान का तिसा नेत्र मिलाए उस नेतर से अपने भाईयों को देखो, भाई भाई को देखने से करमिंद्रियां कव चंचल नहीं होगी, राजभोग लेना हैं वीशो का मालिक बनाएं, तिया मेहनत करो, भाई भाई समझ सभी को ग्यान दो, तो फिर यह टेव अर्थाद आदत पक्की हो जाएगी, सच्चे सच्चे बरदास तुम सभी हो, बाप उपर से आये हैं, तुम भी आये हो, बाप बच्चों से सर्विस कर रहे हैं, सर्विस करने की बाप हिम्मत देते हैं, हिम्मते मरदा, तो यह प्रेक्टिस करनी है, मैं आत्मा भाई को पढ़ाताँ, आत्मा पढ़ती है ना, इसको spiritual knowledge कह आजाता है जो रुखानी बाप से ही मिलती है संगम पर ही बाप आकर या नौलेज देते हैं कि अपने को आत्मा समझो तुम नंगे आये थे फिर यहां सरी धारण कर तुमने 84 जनम पार्ट बजाया है अब फिर वापिस चलना है इसलिए अपने को आत्मा समझ भाई भाई की द हो अर्थात पहले खूद को आत्मा समझ फिर भाईयों कु समझाओ तो अच्छी रीती तीर लगेगा या जोहर भरना है मेनत करेंगे ताभी उच्पत पाएंगे बाप आई हैं फल देने लिए तो मेनत करनी पड़े कुछ सेहन भी करना पड़ता है तुम्हें कोई उल्टी सुल्टी बात बोले तो तुम चूप रहो तुम चूप रहेंगे तो फिर दुसा क्या करेगा ताली दो हां से बजती है एक ने मुख की ताली बजाए दुसा चूप कर दे तो आप ही चूप हो जाएंगे ताली से ताली बजने से आवाज हो जाता है बच्चों को एक दो का कल्यान करना है बाप समझाते हैं बच्चे शदेव खुशी में रहने चाते हो तो मन मना भाओ अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो भाईयों अर्थात आत्माओं तरब देखो भाईयों को भी ये नौलेज दो तेव अर्थात आदत पढ़ जाने से फिर कवी किर्मिनल नेत्र से तिसे नेत्र को देखो बावा भी तुम्हारे आत्मा को ही देखते हैं कोसिजियक करनी है शदेव आत्मा को ही देखें सरीर को देखे ही नहीं योग कराते हो तो भी अपने को आत्मा समझ भाईयों को देखते रहेंगे तो सर्विस अच्छी होगी बावा ने कहा ह भाईयों को समझाओ, भाई सभी बाव से बरसा लेते हैं, यह रुहानी नौलेज एक ही बार तुम ब्रामन बच्चों को मिलती है, तुम ब्रामन ही फिर देवता बनने वाले हो, इस संगम यूग को थोड़ी छोड़ेंगे, नहीं तो पार कैसे जाएंगे, कूदेंगे थोड संगम यूग है, तो बच्चों को रुहानी यात्रा पर रहने की टेव अर्थात आदर डालनी है, तुम्हारे ही फाइदे की बात है, बाप की सिक्षा भाईयों को देनी है, बाप कहते हैं, मैं तुम आत्मा को ग्यान दे रहा हूं, आत्मा को ही देखता हूं, मनिश्य तो उनके मुख को देखेगा न, तुम आत्मा से बात करते हो, तो आत्मा को ही देखना है, बल सरीर दोरा ग्यान देते हो, परन्तो इसमें सरीर का भान तोड़ना होता है, तुम्हारी आत्मा समझती है, परमात्मा बाप हमको ग्यान दे रहे हैं, बाप भी कहते हैं, आत्मा ग्यान की लेन दिन आत्मा की आत्मा के साथ आत्मा में ही ग्यान है आत्मा कोई ग्यान देना है यह जैसे जोहर है तुम्हारे ग्यान में यह जोहर भर जाएगा तो किसको भी समझाने से जड़ तीर लग जाएगा बाप कहते हैं प्रेक्टिस करके देखो तीर लगता है या न यह नई टेव अर्थात आदर डालनी है, तो भी सरीर का भान निकल जाएगा, माया के तुफान कम आएंगे, बुरे शंकर्प नहीं आएंगे, क्रिमिनल आई भी नहीं रहेगी, हम आत्मा ने 84 का चक्र लगाया, अब नाठक पूरा होता है, अब बावा की याद में रहना है, या से ही तमपर्धान से सतोपर्धान बन, सतोपर्धान दुनिया के मालिक बज जाएंगे, कितना सहज है, बाव जानते हैं, बच्चों को यह सिक्षा देना भी मेरा पांठ है, कोई नई बात नहीं, हर पांच यहर बत से बाद हमको आना होता है, मैं बंधाई मान हूँ, ब ममेकम याद करो, तो तुम्हारी सदगती हो जाएगी, याद की आतरा से पाया मजबूत हो जाएगा, या देही अविमानी बनने की सिक्षा एक ही बार तुम बच्चों को मिलती है, कितना वोंडरफूल ज्यान है, बावा वोंडरफूल है, तो बावा का ज्यान भी वोंडर तिसे नेतर से भाई भाई को देखना है, यही बड़ी मेहना थे, अच्छा, मीठे मीठे सिक्ल थे बच्चों प्रती, मात पिता बाव ददा का याद प्यार और गुड मॉनिंग, रोहानी बाव की रोहानी बच्चों को नमस्ते, हम रोहानी बच्चों की रोहानी बाव सदा को याद प्यार गुड मॉनिंग नमस्ते नमस्ते धारना के लिए मुख्य सार पहला पोइंट ज्यान के तिसे नेत्र से आत्मा को देखने का अभ्यास करना है कोशिश करनी है सदेव आत्मा को ही देखे सरीर को नहीं तो क्रिमिनल ख्याल नहीं आएंगे बुरे संकल्ब खतम हो जाएंगे दुसरा पोइंट ताली दोहां से बजती है इसलिए जब तुम्हे कोई उल्टी सुल्टी बात बोले तो तुम चूप रहो अगर तुम चूप रहेंगे तो दुसरा आप ही चूप हो जाएगा आज प्यारी मिछे बावा का बर्दान ब्रम्हा बाव के प हो कि ब्रम्हा बाव से मारा बहुत प्यार है तो प्यार की निसानी है जिससे बाव का प्यार रहा उससे प्यार हो जो भी कर्म करो कर्म के पहले बोल के पहले संकल्प के पहले चेक करो कि यो ब्रम्हा बाव को प्रिया है ब्रम्हा बाव की बिसेस यही रही जो सोचा वो किय जो कहां वो किया ओपोजिशन होते भी सदा अपनी पोजिशन पर सेड रहे तो प्यार का प्रेक्टिकल सबूत देना अर्थात फॉलो फादर कर शपूत और समान बनना सलूगन खुश नसीब आत्मा वो है जिसके संकल्व में भी दूख की लहर नहीं आती लवलिन इस्तिती का अनुभोग करो परमातम प्यार खूट है अटल है इतना है जो सर्व को प्राप्त हो सकता है लेकिन परमातम प्यार प्राप्त करने की बीदी है न्यारा बनना जितना न्यारा बनेंगे उतना परमातम प्यार का अधिकार प्राप्त होगा ऐसी न्यारी प्यारी आत्माएं ही लवलिन इस्थितिक अनुभो कर जकती है अच्छा, ओम शान्ति